इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्पादन संभावना वक्री की जिसको कि हम इंग्लिश में प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व के नाम से भी जानते हैं तो बच्चे हम इससे पहले वाली वीडियो में समझ चुके हैं कि कर्तेवस्ता के पास जो उपलब्द साधने वो सीमित हैं और सीमित साधनों में वो ही उत्पादन करेगा अलग-अलग वस्तुओं का तो सुविदा के लिए हम यह मान लेते हैं कि वस्तुदों हैं साथी साथ हम यह मान लेते हैं कि जो हमारी तकनीक है वो गिवन है यानि कि ना तो टेक्नलोजी में चेंज हो रहा है ना ही साधनों की मात्रा में चेंज हो रहा है तो उस इस्तिती में अगर हम उत्पादन करते हैं एक वस्तु का यानि कि एक वस्तु की मात्रा में विर्दी करते हैं तो दूसरी वस्तु की मात्रा में कमी करनी पड़ेगी यह बात तो definitely है तो उत्पादन संभावना वक्र क्या है उत्पादन संभावना वक्र जो है वो दो वस्तूओं के उत्पादन की अनेक संभावना को दरसाता है अनेक संभावना को क्या मतलब है कि यदि आप X वस्तू की 100 वस्तू बनाओगे तो Y वस्तू की आपको कितनी वस्तू मिलेंगी या अगर मालीजे X वस्तू 0 बनाते हो तो y वस्तु कितनी मनेगी या और भी कई संभावना है उन सभी को एक चुत्री के दुआरा जो दिखाया जाता है उसको हम बोलते हैं उत्पादन संभावना वक्र तो definition को मैं आपको समझाओ उससे पहले मैं एक बार आपको table और diagram के तुरू बता देता हूँ कि उत्पादन संभावना वक्र क्या है उसके बाद हम इस definition पर आएंगे उसके बाद हम इसकी मानितना है और विस्सिस्ताओं के बारे में जानकारी लेंगे ठीक है बच्चो तो सबसे पहले अगर हम बात करें सबसे पहले आप यह मान लीजिए कि सईयोग का मतलब है दो वस्तों कॉमिनेशन दो वस्तों ले लिए एक्स वस्तों वाई वस्तों फर एक्जामपल अगर एक कर्तिवस्ता जो है वो सारे के सारे साधन है वो खर्च करती है वाई वस्तों पर तो डेफिनेटली जब सारे के सारे साधन जब Y वस्तु पे खर्च किये जाएंगे तो X वस्तु का जो उत्पादन होगा उस सुन्ने होगा यहां तक तो मुझे लगता है आपको बात के लिए रहो जाना चाहिए अब देखिए बात समझने ही कोसिस कीजिएगा जो सादन है वो समान रूप से कुशल नहीं होते देखिए यह बात आपको याद रखनी है मैं यहां पर लिख देता हूँ इस्टार रूप में कि सभी सादन यह बात आपके लिए बहुत जरूरी है समझना सभी सादन सभी वस्तु के उत्पादन में समान कुशल नहीं होते बस आपको यह याद रखना है बस आप यह याद रखिएगा मैं आपको एक एक जाम्बल से बता देता हूँ मालीजे सपूस कीजिए आपके पास जमिन के दस टुकड़े पांच छे साथ आठ नो और दस तो मालीजे जमिन के दस टुकड़े हैं जिस पर आप दस कम्रे बना सकते हो मैं सिंपल समझानी कोसिस कर रहा हूँ बच्चो ताकि आपको समझ में आ जाए तो सुविदा के लिए माना कि एक सवस्तु जो है वो कम्रे है या मकान की कम्रे तो आप 100 रूम मना सकते हो क्योंकि आपने सारे के सारे साथन कम्रे बनाने में खर्च कर दिये रूम मनाने में खर्च कर दिये तो जो गेहुं का उत्पादन होगा वो शूरनी होगा ये बात के लिए होनी चाहिए अब दिख़े अगर हमें मान लीजिए आप इस पीस से क्या करना है कुछ साधनों को हटाकर गेहुं के उत्पादन में लगाना है यानि कि आप चाहरे हो गेहूं का उत्पादन बढ़े तो दिखे आपको बात समझनी पड़ेगी क्योंकि ये सभी साधन अगर मकान मनाने में कुशल हैं समान रूप से तो इसका मतलब ये नहीं होता कि ये गेहूं बनाने में समान रूप से कुशल होंगे ये बात आप क्लियर कर लीजिए तो आपको मान लीजिए मैं इसको ए बोल देता हूँ तो हमने क्या किया ए को मकान के कमरों से हटाके गेहूं के उत्पादन में लगाना सुरू कर दिया तो हम ये मान रहे हैं कि 10 केजी गेहूं आपका बनना सुरू हो गया इसका क्या मतलब हुआ कि अगर आपको 10 केजी गेहूं बनाना है तो आपके पास अब मकान की मात्रा जो होगी वो केवल 90 रह जाएगी इससे जादा नहीं होगी बात के लिए रोगी बच्चो लेकिन अगर आपको अब ये जो मकान ये वाला है ये वाला केवल 6 केजी मतलब कमरे तो 10 मर रहे है लेकिन 6 केजी ही गेहूं बना सकता है और ये केवल 4 केजी ही गेहूं बना सकता है यानि कि जैसे ऐसे आप पीच्चे की तरफ जाओगे ये मकान बनाने में तो समान रूप से कुशल है लेकिन गेहूं का उत्पादन करने में समान रूप से कुशल नहीं है क्योंकि यह समान रूप से कुशल नहीं है इसलिए अब आपको दो मकान को हटाना पड़ेगा अगर आप 10 किलो और बनाना चाहते हो इसका मतलब आपके पास केवल 70-70 कमरे रह जाएंगे यानि कि अगर आप चाहते हो कि 20 किलो गेहूं बने तो आपके पास केवल 70 रूप रह जाएंगे यही समझना है क्यों ऐसा हो रहा है क्योंकि सभी सादन सभी बस्तू के उत्पादन में समान कुशल नहीं होते इसका मतलब क्या हुआ कि जितना एक कुशल था गेहूं बनाने में उतना ही B प्लस C मिलाकर कुशल है उतना ही इसको हम नाम देते हैं D E F और G ठीक है यानि कि उतना ही जो कुशल है वो है हमारा D E F D E F इसका क्या मतलब हुआ कि 10 केजी अगर आप और ब्रदी करना चाहते हो तो आपको 3 कमरों से हाथ दोना पड़ेगा यानि 30 कमरों से हाथ दोना पड़ेगा इसका मतलब 30 का उतना अगर होता है तो यहाँ पर जो उतना होगा वो केवल 40 का होगा लॉजिक वही लग रहा है क्योंकि सभी साधन सभी वस्ते के उतना है समान रूप से कुशल नहीं होते अगर इसी तरीके से अगर हम मान लीजिए चार और काटने पड़ेंगे दस और व्रदी करने के लिए इसका क्या मतलब हुआ कि अगर हम यहाँ पर उत्पादन करते है 40 का तो यहाँ पर जो उत्पादन रह जाएगा बच्चो वो शूनिका रह जाएगा मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ हर बार बोलूँगा कि सभी साधन समान रूप से कुशल नहीं होते है देखिए मान लीजिए एकनोमिक्स पढ़ाने वाले टीचर 10 है तो अगर मान लीजिए किसी वज़े से मुझे हटाया जाएगा एकनोमिक्स से पॉल साइंस की तरफ तो से मुत पादन जो मैं कर रहा हूँ उतना मैं पॉल साइंस में नहीं कर सकता और हटने वालों मैं सबसे लास्ट में मैं रहूंगा क्योंकि मेरी एफिसेंसी जितनी ज़्यादा होगी किसी की एकनोमिक्स पढ़ाने में उतना ही ज़्यादा वो दूसरे सब्जेक्ट पर ट्रांसफर होगा मैं आपको समझाने के उसे सकर रहा हूँ बच्चो तो यहाँ पर आपको यह समझना है कि जैसे जैसे आप X बस्तू की मात्रा में समान विर्दी कर रहे हो आपको Y बस्तू की मात्रा पहले से ज़्यादा त्याग करनी पड़ रही है इसको हम बोलते हैं सीमानत अफसलागत सीमानत अफसलागत का क्या मतलब होगा डेल्टा लॉस loss किसका हुआ है y का upon delta gain यानि कि आप याद रखिएगा lab को delta loss यानि कि हानी को lab से divide करना है बस आप इसको याद रखिएगा slope लेकालने के लिए तो यहाँ पर देखिए कितना change में यहाँ पर कितना change आया है 10 की हानी बटे 10 का lab 20 की हानी बटे 10 का lab 30 की हानी बटे 10 का lab 40 की हानी बटे 10 का lab तो इस तरीके से इस केस में जो सीमान तफसर लागत है वो एक रहेगी इस केस में सीमान तफसर लागत दो रहेगी इस केस में सीमान तफसर लागत तीन रहेगी तो इसकी वज़े से क्योंकि देखिए पहले वाली वीडियो में हमने समझ चुके हैं क्योंकि समान मात्र में व्रदी करने के लिए जो त्याग की दर है वो बढ़ती चली जा रही है इसलिए जो पीपीसी बनेगा उसकी जो शेप होगी वो नतोदर होगी ठीक है याद रखना नहीं थोड़ा जादा हो गया दुबारा से लेते हैं क्योंकि हमें तो केवल चालीस तक की उत्पादन दिखाना है ना ठीक है तो यह हमने टू ले लिया वन टू त्री फोर टेन ट्वेंटी थर्टी एन फॉर्टी ओके बच्चों तो दीके मैं आपको बताने यह चाह रहा तो यह A हो गया B, C, D और E अब हम देखते हैं वाई वस्तु का उत्पादन कितना होगा तो इस पर तो 100 है इस पर यह 90 है इस पर यह 70 होगा इस पर यह 40 होगा और यहां पी 0 होगा तो आप देख सकते हैं कि बार-बार जो गैप है वो लगाता है बढ़ रहा है लॉस का यान तो बच्छो पादन सम्मावनवक्र की पहली माननेता यह है कि जो उपलब्द सादन है उनकी मातरा इस्तिर है इसका मतलब जो भी हमारे पास सादन उपलब्द है वो सीमित मातरा में हमारे पास उपलब्द है इसके अलावा तकनीक इस्तिर है इसका मतलब जब हम यह पूरी बच्चो जो सादन है वो दोनों वस्तू के उत्पादन में समान रूप से कुशल होंगे इसके लावा अगली मानेता यह है कि सादनों का वेकल्पिक उप्योग संभव है इसका क्या मतलब हुआ बच्चो यह एक सादन का उप्योग हम कई उदेशों की पूर्ती करने के लिए कर सकते हैं तो बच्चो यह हमारी मानेता हुए अब हम विसिस्ताओं की बात कर लेते हैं तो पहली विसिस्ता तो यह है बच्चो कि उत्पादन संभवना वक्र का ढाल नीचे की ओर होता है नीचे की ओर का क्या मतलब डाउन वड़ इस तरीके से लेकिए नीचे की ओर उपर की ओर मैं आपको फिर से बता देता हूँ कि जैसे ऐसे आप X वस्तू की मात्रा को बढ़ाओगे, आपको Y वस्तू की मात्रा पहले से ज़्यादा हर बार ज़्यादा त्याग करनी पड़ेगी, यह concept है, इसके अलावाद दूसरी जो मानिता है, या दूसरी जो विस्षिस्ता वो यह है, कि यह मूल बिंदू की ओर नतोधर होता है, जिसकी कारण बढ़ती हुई सीमान तफसला लागाता है, बढ़ती हुई सीमान तफसला लागाता है, क्या मतलब हुआ इसका, कि जैसे ऐसे आप X वस्तू की मात्रा में विर्दी करोगे, इस समान रूप से, आपको Y वस्तू का जो त्याग है, वो पहले से जादा करना पड़ेगा, बच्चों यह है इसकी पूरी के पूरी माननेता हैं, तो बच्चे चलिए आप हम बात करते हैं, उत्पादन सम्मावना वक्र में खिसका विया, उत्पादन सम्मावना वक्र में परिवर्तन की, तो दीखे, अभी तक हमने जो मान के चलेते हैं, वो यह मानना था, दो मानने था हमने मानने थी, नम्मर वन, टक्नीक जो है, वो इस तिरे, दूसरा साधन की मात्रा, गिवन है, इसका मतलब, उत्पादन सम्मावना वक्र में एक बाउंडरी बन गई, गिवन टेक्नीक में और गिवन साधनों में, दिये गई साधनों और दी गई टक्नीक में, तो यहाँ पर बच्चों आपको यह बात समझनी होगी, कि उत्पादन संभावना वक्र में भी परिवर्तन संभाव है लेकिन इसके लिए जरूरी है कि हम जो पहले हमने जो दो मानेता है मानी है उनको हम एक तरीके से छूट दें तो अगर हम उनको छूट नहीं देंगे तो पादन संबाना वक्रे में कोई परिवर्तन होगा ही नहीं लेकिन अगर हम छूट देते हैं तो देखे किस तरीके से परिवर्तन होगा जिसे माल लेजिए यह हमारी पुरानी बाउंडरी है ठीक है हम सभी डायर आए हमें पुरानी बाउंडरी बना रहे है अगर तकनीक में सुधार होता है तो इससे डायर उत्पादन बढ़ेगा इन दायर होगा या सादनों की मात्रा में वर्दी होती है तो भी दायों और बढ़ेगा तो इस केस में ये जो है ये जो boundary बनी गिवन टक्नीक दी गई टक्नीक और दी गई सादनों में बनी है लेकिन जैसे अगर आप मानेता को relaxation करते हो तो आपका ये जो PPCI ये उपर की तरफ चला जाएगा ये क्या बता रहा है या तो आपकी तक्नीक में सुधार हुआ होगा या संसादनों की मात्रा में वर्दी हो गई होगी जिसकी वज़े से या तो ये तक्नीकी सुधार हुआ होगा तक्नीकी सुधार या संसाधनों में वृद्धी हुई होगी जो भी हुआ होगा इसी वज़े से ये दायोर गया है अगर हम बायोर की बात करें तो बच्चों definitely causes वही रहेगा कि या तो तक्नी की खराबी हो गई होगी ठीक है या संसाधनों की मात्रा में खराबी होगी तक्नी की खराबी या संसाधनों की मात्रा में मात्रा में कमी चलो जी यहां पर तो हमें बात समझ में आजाने चाहिए अब मान लीजिए यही केवल एक्स वस्तु के लिए हुआ है ऐसा भी तो पॉसे वाला है ना कि तक्नी की सुद्रियों केवल मोबाइल फॉन की केवल एक्स वस्तु की तो दायों खिसक जाएगा यानि कि यह क्या बता रहा है कि जो संसाधन बड़े हैं मैं यह लिख नहीं पा रहा हूं कि जग गम में आप समझ लीजिएगा यह क्या बता रहा है कि जो संसाधन बड़े हैं वो केवल एक्स वस्तु के लिए बड़े हैं और इसी तरीके से ये अंदर की तरफ खिसक जाएगा, इस तरीके से अगर तकनीकी खराबी होती है के वल एक्स वस्तू के लिए, या तकनीकी संसादनों की मात्रा में कमी होती है के वल एक्स वस्तू के लिए, ठीके बच्चो, इसी तरीके से अगर मन लिजे एक्स वाई वस् जाद्श्तू के लिए तक्निक में खराबी होती है तो यह नीचे की तरफ चला जाएगा साथ ही संसादू की मात्रा में कमी होती है तो भी नीची की तरफ चला जाएगा तो आपको माली जी कई सारे पॉइंट दे सकता है आपको अपनी कॉमेंस लगाना होगा बच्छो जैसे माली जी कि कोई सुनामी आती है तो उसका उत्पादन सम्मावनावकर पर क्या असर बढ़ेगा अंदर ये लेफ्ट की तरफ इसक जाएगा माली जी गवर्मेंट सिक्षा पर जोड़ देती है तो उत्पादन बाइयोर की सख जाएगा सुनामी से बाइयोर और एडुकेशन से बाइयोर जैसे कि माली लोग एक सीब्सक्राइब कुशन आया था अच्छा कुशन है इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि माली जी भारत सरकार सुच्छा वारत अव्यान चलाती है तो इसका पीपीसी पर क उनकी ability बढ़ेगी definitely उत्पादन सम्मावन वक्र बढ़ेगा तो इस तरीके से आपसे कुशन पूछ सकता है बचो मैं आपको यहाँ पर यह बताना चाहता हूं कि उत्पादन सम्मावन वक्र हमें बहुत सी और भी चीज़े बताता है जैसे क्या उत्पादन किया जाए कैसे उत्पादन किया जाए संसादनों का विकाज यह सारी समस्या है उसको भी बताता है तो एक बार मैं आपको बता देता हूं किस तरीके से बताता है जैसे क्या उत्पादन किया जाए कि हम बात कर रहे हैं तो जैसे माली जीए आप जैसे हमने पिछली बार भी बनाया था इस अभी थोड़ दिल पहले 10, 20, 30, 40 तो एक अर्तिवस्ता को यह क्योंकि अर्तिवस्ता सभी सभी सयोगों का चुनाव एक साथ कर नहीं सकती है उसके पास इतनी अबिलिटी थोड़ नहीं है कि वो सभी साबनों का चुनाव एक साथ कर लेगी ठीके तो यहाँ पर यह जो B, C, D है यह हमने बताया था 100, 90, 70 और 40 तो आपको यह समझना है कि अगर मन लिजी अगर आप A का चुनाव करते हो तो इसका मतलब आपने केवल X वस्तु का चुनाव किया और अगर आप B का चुनाव करते हो तो आपने केवल X वस्तु का उत्पादन किया इसी तरीके से B, C और D वो दोनों वस्तु के उत्पादन को दिखाते है लेकिन दोनों की मात्रा अलग अलगा जैसे B में क्या है 10X है और 90Y है C में क्या है 20X है और 70Y है तो इसलिए अर्थवस्ता के सामने एक चुनाव के समस्या जो है वो उत्पादन सम्मावना वक्र जो है वो सॉट आउट करता है कि आपको डिसाइड करना होगा कि कौन से पॉइंट पे रहे इसके अलावा बच्चों देखे तक्नीकी जो समस्या है जी कि मैं आपको बदा देता हूँ कि उत्पादन सम्मावना वक्र पर जित्ते भी पॉइंट है चाहे वो B हो C हो या D हो चाहे A हो चाहे E हो ये सभी के सभी दिखाते हैं संसादनों का पूरुपियो और तक्नीकी कुशलता को यानि कि अगर कोई भी सादन बेरुजगार रह जाता है या तक्नीक अकुशल रहती है तो उत्पादन जो होगा वो इससे अंदर होगा मैं इसे G-point बोल देता हूँ तो G-point क्या बता रहा है ये बता रहा है कि हमारी जो तक्नीक है वो अकुशल है या संसादनों का अलप उप्यो हो रहा है तो अर्थिवस्ता को ऐसे प्रत्न करने पड़ेंगे जिससे कि अर्थिवस्ता जो है वो P-P-C पर चले जाए चाहे वो किसी भी point पे जाए उससे matter नहीं है लेकिन हमें चाहिए यह वाले इन में से कोई एक point तो बच्चो इस तरीके से हमारा उत्पादन सम्मा होना वाकर का पूरा का पूरा topic complete होता है मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको concept समझ में आ गया होगा बच्चो इस वीडियो में इतना ही थेंक्यू